अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे Chicken Tikka बिरयानी। इसके लिए डेढ़ किलो चिकन ली हुई है, इसे साफ़ धो के रखा हुआ है, मीडियम साइज़ के पीस किए हुए। देखो इस तरीके से हमने इसके पीस किए हुए। यहाँ पे हमने मसाले लिए हुए। टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया हुआ है, वन टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर है, रेड फ़ूड कलर है, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है और आधा लीमू है। सबसे पहले इसमें हम लीमू का रस डालेंगे। इसमें जो बींज गिरी हुई है इसे हम निकालेंगे। इसके बाद इसमें हम मसाले डालेंगे और इसे हाथों की मदद से अच्छे से मिक्स करेंगे। चिकन को अच्छे से मसाला लगना चाहिए और इसे हम मिक्स करने के बाद एक घंटे के लिए हम मैरिनेट होने के लिए फ्रिज में रखेंगे इसको। जितनी मैरिनेट होंगी उतना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसे हमको ढक के रखना है। यहाँ पे एक घंटा हो गया है, चिकन हमारी अच्छे से मैरिनेट हो गई है। अभी यहाँ पे हमने चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हुए, इसके छिलके निकाल के मीडियम साइज़ के पीस करके रखे हुए। यहाँ पे हमने कढ़ाई में तेल लिया हुआ है। तेल हमारा गैस पे अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम चिकन डालेंगे और चिकन को हम सिर्फ सेवेंटी परसेंट ही पकाएँगे क्योंकि चिकन हमारी बाद में भी पकेंगी। इस तरीके से हमको इसको पकाना है। यहाँ पे हमारी चिकन पक के रेडी हो गई है। इसी तरीके से हम दूसरी भी चिकन इसी तरीके से फ्राई करेंगे। यहाँ पे हमारी चिकन रेडी हो गई है। जो मसाला बचा हुआ है इसमें हम आलू डालेंगे। इसे भी हाथों से अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा मसालों का, आलू का। इसे भी अभी हम फ्राई करेंगे वही तेल में और कम आंच पे फ्राई करना है हमको। देखो आलू भी हमारे फ्राई करके रेडी हो गए। इसे भी अभी हम निकालेंगे और अभी हम मसालों की तैयारी करेंगे। यहाँ पे हमने मसाला लिया हुआ है। टू टेबल स्पून धनिया पाउडर, चार हरी मिर्च, गरम मसाला है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक है, वन टीस्पून हल्दी पाउडर है, टू टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर है, टू टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर है, वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर है। पाँच मीडियम साइज़ के प्याज लिए हुए, इसका हमने बिरिस्ता बना के रखा हुआ है। दो मुट्ठी पुदीना है, एक मुट्ठी हरा धनिया है, चार टमाटर की प्यूरी ली हुई है हमने। यहाँ पे पाँच टेबल स्पून टमाटो सॉस लिया हुआ है, एक प्याली दही है, चार टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट है। जिस तेल में हमने चिकन फ्राई की हुई थी इसे अभी हम तेल को गरम करेंगे और अदरक लहसुन को भुनेंगे। सिर्फ हमको अदरक लहसुन को ही भुनना है। इसे हम तीन से चार मिनट तक अच्छे से भुनेंगे। देखो चार मिनट हो गए ये भून के। इसके बाद इसको हमको ठंडा करना है। फिर इसमें हम ब्रिस्ता डालेंगे, पुदीना डालेंगे, धनिया डालेंगे। इस तरीके से हमको एक एक चीज़ डालना है। बिरिस्ता जो है वो मेरा अपना घर का बना हुआ है, इसकी वीडियो मैंने डाली हुई है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और इसमें ध्यान रहे हमको टमाटर की प्यूरी बना के डालना है। इसी में भी हम दही डालेंगे।
और मिर्च का इस्तेमाल आप अपने तीखे के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और नमक का भी इस्तेमाल हमको संभाल के करना है क्योंकि हमने चिकन को भी लगाया हुआ है, फिर मसाले में भी डालना है और चावल में भी डालना है। तो इसका ध्यान रहे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल करें। इन सब मसाले को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें हम आलू और चिकन डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके हम ढक के रखेंगे। इसके बाद हम चावल की तैयारी करेंगे। यहाँ पे हमने चावल को एक घंटा भिगा के रखा हुआ है अच्छे से। ये बासमती चावल है। यहाँ पे हमने कोयला भी जलने के लिए रखा हुआ है और इसमें मैंने तेज़पत्ता डाली हूँ, आपको बताना भूल गई थी। अब इसमें प्याली रखेंगे, इसमें हम घी डालेंगे। यहाँ पे कोयला जल के रेडी हो गया है, इसे अभी हम ढक के रखेंगे। इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है बिरयानी की। यहाँ पे हमने चावल पकाने के लिए पानी रखा हुआ है, पानी में उबाल आ गया है, हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसमें भी हम चावल डालेंगे और चावल पकाएंगे हम। यहाँ पे हमारा देखो कोयले की भी स्टीम अच्छे से हो गई है, इसमें हम ये घी का इस्तेमाल करेंगे और इसे हम निकालेंगे। बस इसे अभी हम ढक के रखेंगे चावल पकने तक। ये बनाना बहुत आसान है और ये खाने के लिए भी बहुत अच्छी लगती है। अभी इसे हम सिर्फ गर्म करेंगे पाँच मिनट तक ताकि मसाला गर्म रहेगा तो अच्छा रहेगा चावल डालने के बाद, नहीं तो हमारा मसाला ठंडा रहेगा और चावल गर्म रहेंगे तो बिरयानी सही से नहीं पकेंगी। यहाँ पे हमारे चावल पक के रेडी हो गए। इसका भी हम पानी निकालेंगे। देखो ये पक रहा है ना, इस पर भी हम एक मुट्ठी वापस से बिरिस्ता डालेंगे और थोड़ा सा पुदीना डालेंगे। इसके बाद इस पर हम चावल डालेंगे। हमने चावल को छान के लिया हुआ है, चावल को हमने 80 परसेंट पकाया हुआ है अच्छे से। इस पर भी हम फूड कलर डालेंगे येलो, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। इस पर भी हम बिरिस्ता डालेंगे और इसे ढक के हम 20 से 25 मिनट तक कम आंच पे रखेंगे। देखो यहाँ पे हमारी बिरयानी पक के रेडी हो गई। कितने अच्छे से हमारा चावल भी पका है ना माशाल्लाह। ये बनाना बहुत आसान है, खाने में भी बहुत टेस्टी है। आप लोग भी बनाएं, आप लोग भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.